एक दुकानदार अपने कस्टमर को अट्रेक्ट करने के लिए ना जाने कितनी मशक्कत करता है अंदर दुकान में कुछ मिले ना मिले लेकिन बाहर से वो दुकान को ऐसे चमका कर रखता है कि जैसे सारी ब्रैंडिट चीज़े यही मिलती हो लेकिन एक दुकान की ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसे कस्टमर देखकर उसके आसपास भीना वटके जिहां तस्वीरों में दिख रही ये एक कपडो की दुकान है जिस दुकान के बाहर फटे कपड़े टंगे हुए हैं लेकिन फिर भी हर कोई इस दुकान में हस्ते हस्ते जाता है और जिसे जिस तरह के कपड़े चाहिए होते हैं वो उन्हें या मिल जाते हैं सुनकर तो आप यही सोच रहे होंगे कि भला इस फटे कपड़ों की दुकान में क्या मिलेगा तो बता आदे कि भले ही ये दुकान बाहर से कंगाल लग रही हो लेकिन इसके अंदर का नजारा कुछ और ही है जिहां ये दुकान मध्य प्रिदेश के बालगाट जिले में है दुकान का नाम मानीबाई गोलचा साड़ी एंड रेडिमेड है वही दुकानदार का नाम प्योश गोलचा है जिनोंने ये दुकान 15 फरवरी 2012 को खोली थी हालाकि इनोंने बाहर फटे कपड़े टांगे हुए हैं लेकिन इनकी दुकान में पेदाईश से लेकर मरने तक की ड्रेसिस मिलती है जिहां इस दुकान के अंदर का नजार आप बाहर के नजारे से बिलकुल उल्टा है बता दे बाहर से लोग फटे कपड़े टंगे देखकर हसते हुए अंदर गुशते हैं और अंदर गुशते ही हैरान रह जाते हैं वहीं इस दुकान से प्यूशने दाम भी कमाया है और नाम भी वाइरल किड़ निउस